दोस्तों, बारहवीं पास व ITI पास जिन बच्चों ने हरियाणा पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के लिए अपने एडमिशन के फॉर्म फिल किए थे उन और जिन्होंने अपनी फर्स्ट काउंसलिंग के लिए चॉइसेस फिल की थी, उन बच्चों का रिजल्ट जारी हो चुका है। रिजल्ट जारी होने के बाद बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनका पहली काउंसलिंग में एडमिशन नहीं हुआ है, तो उन बच्चों को बिल्कुल भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बोर्ड ने दूसरी काउंसलिंग का प्रोसीजर रखा हुआ है। तो जो सीटें वैकेंट रह जाएंगी, जो सीटें खाली रह जाएंगी, उनके लिए ये दूसरी काउंसलिंग होने वाली है। तो दूसरी काउंसलिंग का शेड्यूल बोर्ड ने डाला हुआ है अपनी वेबसाइट पे। डायरेक्टली आप अपने गूगल क्रोम ब्राउजर में इस प्रकार से टाइप कर सकते हैं, tech admissions H R Y dot G O V dot in slash key dates dot A S P X. ये इस प्रकार से टाइप कर सकते हैं। टाइप करके डायरेक्ट सर्च करेंगे तो यही पेज आपके सामने स्क्रीन पे ओपन होगा, जो इस समय मेरे पास यहाँ पे ओपन हो रहा है। इसमें जब आप बॉटम पेज में जाएंगे तो आपके सामने ये रजिस्ट्रेशन का, चॉइस फिल का, चॉइस लॉक का ये सब ऑप्शन दिखाएगा। तो नीचे जो दूसरे नंबर पे, सीरियल नंबर टू पे, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो कि जो दूसरी काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा वो होगा 28 सितंबर 2020 सुबह 10 बजे से, और जो उसका जो एंड होगा, मीन्स कब तक आप उसको फिल कर सकते हैं, 2 अक्टूबर 2020 तक आप इसको फिल कर सकते हैं। चॉइस जो फिल का डेट है वो भी यही है, सेम 28 सितंबर से शुरू हो जाएंगी चॉइस फिल। चॉइस फिल से मीनिंग कॉलेज फिल करना और साथ में ही ब्रांच फिल करना, और उसकी जो एंड डेट रहेगी वो 2 अक्टूबर 2020 रहेगी। इसी प्रकार से चॉइस को आप जो फिल करेंगे उनको लॉक कर सकते हो 28 तारीख से, यानी 28 सितंबर 2020 से लेकर के 2 अक्टूबर 2020 तक। सीट अलॉटमेंट का जो रिजल्ट आएगा दूसरी काउंसलिंग का, वो आएगा 5 अक्टूबर 2020 को शाम 5 बजे के बाद में। इसी प्रकार उनकी जो टोकन फीस पेमेंट होगी वो 5 अक्टूबर 2020 से लेकर के 9 अक्टूबर 2020 तक वो पेमेंट होगी ऑनलाइन। और ऑनलाइन एडमिशन और वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स होंगे डेजिग्नेटेड सेंटर पे, जहां के लिए आपने फिल किया है, भरा है, वो होंगे 6 अक्टूबर 2020 सुबह 10 बजे से लेकर के 9 अक्टूबर 2020 शाम 5 बजे तक। इस प्रकार से ये शेड्यूल रहने वाला है। तो उन बच्चों को बिल्कुल भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है जिनका पहली काउंसलिंग में एडमिशन नहीं हुआ, इसलिए वो दूसरी काउंसलिंग का इंतज़ार करें, क्योंकि दूसरी काउंसलिंग जल्दी होने वाली है 28 सितंबर 2020 से। Twelfth के बच्चे जिन्होंने बारहवीं पास और या ITI पास बेस पे भरा था, तो ये है शेड्यूल दोस्तों उनके लिए। Thank you.